नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप मुईर है सभी अच्छे होंगे दोस्तों आज हम अन्वाक्सिंग करेंगे नोबा की तरब से आने वाले एक हेर ड्रायर की यह आप देख सकते हैं जो इसका मॉडल है वो है एन एच्पी 8100-05 और यह होट एंड कोल्ड सेटिंग के साथ आता है और यह वारस वाट की आउटपुट के साथ आता है और इधर आप देख सकते हैं जो इसका MRP जो बॉक्स वे मेंशन है वो है 845 रुपीज पर मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा मैंने इसे फिल्प कार्ट से कितने का पर्चेस किया है यह एक मेड इन चाइना प्रो बॉक्स के अंदर आपको एक इंस्ट्रक्शन मैनूल देखने को मिल जाएगी जो कि यह है और साथ ही आपको जो में यूनिट जो हमारा है ड्रायर है वो देखने को मिल जाएगा और आप चाहें तो इसे पढ़ भी सकते हैं चलिए बात कर लिजाए हमारे ड्रायर की तो यह आप देख सकते हैं इस तरीके से यह देखने को मिलेगा और यह नया होने के बाद भी बॉक्स में यह आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इस पर डस्ट वगरा जबी होई है उमिद करता हूं यह नया ही होगा और यह आप देख सकते हैं जब आप इसे ओपन करेंगे तो इस यह इसका mechanism है fold करने वाला और उपर आपको Nova के branding देखने को मिल लाएगी साथ ही जो इसका model है वो आपको देखने को मिल लाएगा और जो इसका head है वो एक narrow उसके साथ आता है मलब जो head है वो narrow है और यह rotatable है इस तरीके से और removable भी है आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने भी remove करके दिखाया आपको इस तरीके से और पीछे की side आपको ventilation के लिए holes मिल जाएंगे जो काफी अच्छी बात है और hair dryer में होते ही है और बात कर लिजा इसकी cord के length की वो भी काफी अच्छी है और quality करता हूँ एक बात फिर मैं आपको दिखाता हूँ यह किस तरीके से काम करता है तो अभी आप देख सकते हैं मैंने इसे plug कर दिया है और इसमें 3 settings आपको देखने को मिल लाएंगी जैसे कि अभी आप देख सकते हैं जो उपर वाला यह off है और जो second setting है मतलब यह वाला तो यहाँ पर आपको जो cold setting है वो देखने को मिलेगी और जो last वाली setting है last वाली setting cold hot की है और जो उपर वाली हाँ पर off फिर second number cold जो air हो आएगी और फिर hot air आएगी और आपने देखा होगा कि यह निकल गया क्योंकि मैंने इसे डंग से tight नहीं किया था तो आप इसे ensure कर लीजिए इस तरीके से अब आप देख सकते हैं यह अच्छे से tight हो चुका है तो अगर मैं इसे on करता हूं तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी तो काफी अच्छा है इसका जो air flow है वो आपको देखने को मिल जाएगा तो बात कर लीजिए इसके price की जो मैंने इसके लिए pay करे हैं तो यह आप देख सकते हैं मैंने इसके लिए 549 रूपीज बे करे हैं तो आप चाहें तो इसे buy कर सकते हैं आज के लिए वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे like कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए में बते हैं गें बखसी मैं थैंक यू